अगेन ज़बरदस्त न्यूज़ के साथ एक और स्टॉक आपके लिए लेकर आए हैं, नाम है tiger logistic company स्प्लिट देने वाली है और 60 प्लस प्रमोटर होल्डिंग है, सब चीज़ कंपनी के फेवर में है। फंडामेंटल फाइनेंशियल्स के साथ साथ न्यूज़ को भी कवर करेंगे, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। लास्ट ट्रेडिंग डे को 22 को कंपनी में 2% की तेज़ी थी। 5 दिनों में 6% के पॉजिटिव रिटर्न, एक मंथ में 14% के पॉजिटिव रिटर्न, छः मंथ में 77% के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्स चार्ट यहाँ पर देखें तो 2180% के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने निकाल के दिए। फाइनेंशियल्स देखें तो कंपनी का revenue 70% year on year basis पे डाउन हुआ है, नेट इनकम 659% डाउन हुई, dilute E P S 55% down हुआ, net profit margin 38% up हुआ है। अब यहाँ पर देखें तो चीज़ें थोड़ी सी हमें बिगड़ती नज़र आ रही हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, कंपनी अच्छी है। 172 कंपनी के ऊपर एम्प्लॉयज़ हैं, डिसेंट है छोटी कंपनी के हिसाब से। अगर मार्केट कैप की बात करें तो ट्रिपल सिक्स कंपनी की मार्केट कैप है। स्टॉक पी ई 42 है, यानी कि अभी भी आपको स्टॉक जो है वो सस्ते प्राइस पे मिल रहा है। Return on capital employed 37 है, रिटर्न ऑन इक्विटी 27 है। डिविडेंड यील्ड कंपनी की ज़ीरो है, डिविडेंड नहीं दे रही। कर्जा कंपनी के ऊपर 1 करोड़ है, तो एक तरह से कंपनी कर्जा मुक्त है। एफ आई की बात करें तो उन्होंने 1% की फॉरेन इन्वेस्टर ने होल्डिंग बना के रखी है, डिसेंट है। 61% की होल्डिंग, 62% की होल्डिंग प्रमोटर की है। अगर बात करें सेल्स की तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 63% डाउन हुई है, तो सेल्स डाउन हुई है तो प्रॉफिट भी कंपनी का डाउन होगा। तो ये चीज़ें देखें तो स्टॉक डिसेंट निकल के आता है, ना बहुत ज़्यादा अच्छा ना बहुत ज़्यादा बुरा। लेकिन स्टॉक में तेज़ी आने के चांसेस क्या हैं कि यहाँ पर कंपनी अब आपको दिखा रही है स्टॉक स्प्लिट। तो न्यूज़ के ऊपर आते हैं ताकि जितनी भी चीज़ें वो क्लियर हो जाएँ। तो यहाँ पर आ चुके हैं न्यूज़ पे। The board of director of Tiger Logistic India Limited has received proposal for stock sub division. The company board will discuss and approval stock split proposal in its upcoming board meeting schedule on 9 January. तो 9 जनवरी को कंपनी यहाँ पर मीटिंग करने वाली है जिसपे कंपनी स्टॉक स्प्लिट को लेके अनाउंसमेंट। तो 9 जनवरी को कंपनी हर चीज़ क्लियर कर देगी, कितना कितना स्टॉक स्प्लिट करेगी, कितना अमाउंट आपको मिलेगा। और यहाँ से डेफिनेटली जब ऐसी न्यूज़ आती है तो स्टॉक में तेज़ी आती ही आती है। आगे बताया गया है Tiger Logistic Limited inform about stock split proposal in its exchange filing on Thursday while updating about the board meeting date and agenda of the board meeting. इसके अलावा कंपनी और भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ों के ऊपर बात करने वाली है, वो सभी चीज़ें तो हमें लेट ही पता चलेगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको मार्केट से जुड़ी हर न्यूज़ टाइम टू टाइम मिले तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो। सो, आगे बताया गया Tiger Logistic inform Indian stock market exchange about stock split proposal sitting pursuant of the provision of regulation 29 and any other application regulation on the SEBI listing obligation and disclosure requirement 2015। तो यहाँ पर बताया जाता है कि कंपनी ने अगर कुछ भी कोई न्यूज़ लेके आती है तो कंपनी को उन्हें बताना ही होता है सेबी को। तो यहीं पर वही चीज़ें हैं, फिलहाल तो कुछ नहीं है, काफ़ी बड़ी न्यूज़ है लेकिन हर चीज़ को कवर नहीं करेंगे। उम्मीद है कि कंपनी अच्छा स्टॉक स्प्लिट लेके आएगी और उसकी वजह से स्टॉक में तेज़ी भी आएगी। अगर पहले की बात करें तो ये अराउंड अराउंड तीन रेशो दो का था, तो अभी देखते हैं कि कंपनी क्या बोलती है। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। फिर भी अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको अच्छी एडवाइस दें। अभी के लिए दोस्तों इतना ही।